यू तो दिल्ली में हुए खौफनाग दंगे का कोई भी मनजर भूलना आसान नहीं है मगर आप इस चेहरे को भी नहीं भूले होंगे ये वही लड़का है जिसे इस साल 24 फरवरी को नौर्थ इस दिल्ली इलाके में सड़क पर खुले आम फाइरिंग करते हुए देखा गया था पुलिस के मुताबिक उसने आठ राउंड गोली चलाई और एक पुलिस कर्मी पर बंदू भी तान दी थी लड़के की पहचान अरविंद नगर में रहने वाले शाहरुक के तौर पर हुई थी गिरफतारी के डर से वो काफी भागता फिरा लेकिन कुछ दिन बाद यूपी के शामली से धर लिया गया ताजा खबर ये है कि 24 जून को उसकी जमाना त्याजका दिल्ली हाई कोट ने खारिज कर दी और इस दोरान अदालत ने जो टिपड़ी की है वो बहुत एहम है समचार एजिंसी PTI के मताबिक जस्रिस सुरेश कुमार ने कहा कि वो आरोपी शाहरुक को राहत देने के पक्ष में नहीं है इसके बाद शाहरुक के वकील ने याजिका वापस ले ली कोर्ट ने कहा अगर आप कानून खुद के हाथ में लेते हो और हीरो बनते हो तो फिर आपको कानून का सामना भी करना होगा आपका मकसद हीरो बनने का था आप सुनिए जमानत किस आधार पर मांगी गई थी शाहरुक ने अपनी जमानत याजिका में कहा कि उसके पिता बूड़े हैं 76 बरसके हैं बीमार हैं उसे उनकी देंग भाल करनी है क्योंकि उसके अलावा परिवार में कोई और नहीं है शारुक के वकील अजगर खान का कहना था कि शारुक का पिछला कोई करिमनल रिकॉर्ड नहीं है और मामले में चाशीट भी फाइल हो चुकी है इसलिए उसे जाज की जरूरत नहीं है इसके अलावा वकील की तरफ से जामिया की सफूरा जरगर को मिली बेल का हवाला भी दिया गया कहा गया कि सफूरा को मानुई आधार पर जमानत दी गई है इसलिए शारुक की जमानत को भी उसी आधार पर कंसीडर किया जा सकता है वकीर ने एक और तर्क दिया वो ये कि शारुक को उस आंदोलन में हिस्सा लेने के लिए उकसाया गया था और उस एक पर्टिकुलर घटना के लावा उसने दंगे की किसी भी घटना में हिस्सा नहीं लिया था इस पर सरकार की तरफ से additional public prosecutor अमित चड़ा ने जमानत याचिका का विरोध किया और कहा कि उन्हें दो और CCTV फुटेज मिले हैं जिसमें शारुक साफ तोर पर फाइरिंग करता दिख रहा है कोर्ट ने इन सारे तरक वितरकों को सुना फिर कहा जब वो पिस्टल लहरा रहा था तब उसे अपने परिवार के बारे में सोचना चाहिए था जब तुम अपरात कर रहे थे तब हर किसी को भूल गए थे और अब तुम्हें अपने बूड़े पेरेंट्स की याद आ रही है इस खबर पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं देस्क रिपोर्ट रास सक्ता एच्पिस